नमस्कार दोस्तों, C S C V L E update में मैं साहिल आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। जी हां दोस्तों, आपने थंबनेल सही देखा, C S C का registration बंद होने वाला है और आज के डेट में रजिस्ट्रेशन को बंद भी कर दिया था कर दिया गया था और उसे फिर से चालू कर दिया गया है। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि उसे बंद तो ये होना ही है और लेकिन इसे फिर से चालू क्यों किया गया है इसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं और ये कब तक बंद हो जाएगा इस वीडियो पे यही बात करने वाला हूं। और कुछ और भी बताने वाला हूं कि जिसके पास C S C I D पहले से है उसकी भी I D बंद हो जाएगी और वो क्यों I D बंद हो जाएगी। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आप समझ सकें कि हम क्या काम ना करें कि जिससे हमारी C S C I D बंद ना हो। क्योंकि हमारे जो सी ई ओ हैं दिनेश त्यागी सर, उन्होंने एक ट्वीट किया है, उस पर उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि इन सब लोगों की C S C I D बंद कर दी जाएगी। तो वो कौन से लोग हैं वो इस बारे में मैं आज डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपको हमसे अगर कोई हेल्प चाहिए C S C के रिलेटेड, अगर आप हमसे कोई जानकारी चाहते हैं या फिर हमसे कोई हेल्प चाहते हैं, आप नहीं कर पा रहे हैं C S C से रिलेटेड ए टू जेड पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। लेकिन उससे पहले आपको हमारे इस चैनल को ज्वाइन करना होगा, आपको इस चैनल का मेंबर बनना पड़ेगा। मेंबर बनने के बाद ही मैं आपका पूरी तरीके से हेल्प करूंगा। किसी भी तरह से कोई भी प्रॉब्लम हो C S C से रिलेटेड मैं आपकी हेल्प करूंगा। तो अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी जो नॉलेज वाली वीडियो हो उसका चैनल उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करते हैं कि C S C का जो रजिस्ट्रेशन था, यहाँ से जो आप रजिस्ट्रेशन पेज पर आप आते थे, रजिस्ट्रेशन करते थे, तो यहाँ पे अभी देखिए C S C vle का रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट है। कुछ देर पहले ये रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया गया था और इसे चालू क्यों कर दिया गया है? तो दोस्तों इसे चालू अभी कर दिया गया है जिन्होंने कुछ दिन पहले C S C के लिए रजिस्ट्रेशन किया था और उनका किसी कारणवश वो फॉर्म रिजेक्ट हो गया था। जैसे कि कोई कारण हो सकता है, जैसे किसी का उसमें पासबुक मिसमैच हो रहा है या फिर सही से प्रिंट नहीं है, उसमें डेटा कुछ मैच नहीं हो पा रहा है या फिर और कोई ऐसे प्रॉब्लम हो, उसका रीअप्लाई करने के लिए यहाँ पे अभी ओपन कर दिया गया है। हालांकि ये कुछ दिन में बंद हो जाएगा क्योंकि C S C यहाँ पे एक कहीं पे भी एक ऑप्शन दे देगी update के लिए, क्योंकि ये जब बंद हो जाएगा तो वो जो पहले से भरे हुए हैं वो अपना अगर कोई गड़बड़ी है तो उसे फिर से रीअप्लाई कर सकते हैं या फिर अपना update कर सकते हैं। इसके वजह से यहाँ पे चालू किया गया है और इसे बंद तब किया जाएगा जब आपका यहाँ पे कहीं भी नीचे या फिर कहीं भी यहाँ पे या फिर कहीं भी यहाँ कोई ऑप्शन या फिर सबमिट के बगल में कहीं कोई दे दे ऑप्शन दे दे जहाँ से आप सुधार कर सकते हैं।
जो पहले भर चुके हैं, C S C के लिए अप्लाई कर चुके हैं और उनका किसी कारणवश फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। दोस्तों, अगर आपने टेक का टी ई सी का सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दिया है तो उसे जल्दी से जल्दी अपना एग्ज़ाम क्लियर कर लीजिए। एग्ज़ाम कर, क्लियर करने के बाद आप यहाँ पे C S C V L E भर के आप यहाँ T E C certificate number डाल के जल्दी से जितना जल्दी हो सके आप यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, ताकि भविष्य में हमारा ये रजिस्ट्रेशन अगर बंद भी हो जाता है तो मेरे पास ऑप्शन रहे कि मैं रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ और मैं मुझे C S C I D मिल जाए। तो दोस्तों, जितना जल्दी हो सके, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि मैंने आज अपने एरिया मैनेजर से बात किया है कि सर यहाँ पे C S C का रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन क्यों हट गया है, तो उन्होंने सिर्फ एक ही बात कही है कि अभी सिर्फ होल्ड किया गया है और ये बंद होने वाला है। आप जितने जल्दी हो सके आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कर अगर आप कर देते हैं और अगर ये बंद हो जाता है और आपकी अगर किसी कारणवश से रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाता है तो आप फिर से दोबारा अप्लाई कर सकेंगे। तो मैं आप सभी दोस्तों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जितना जल्दी हो सके C S C के लिए अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन बंद होने वाला है। तो दोस्तों, ये तो आप समझ गए होंगे। अब मैं आपको दूसरी बात बताने वाला हूं कि आपकी C S C I D क्यों बंद होने वाली है। कुछ बहुत से ऐसे V L E हैं जिनकी C S C I D बंद होने वाली है। दिनेश त्यागी सर ने साफ साफ शब्दों में ये कह दिया है, देखिए V L E attention last opportunity, यहाँ आप देख लीजिए, not done any transaction during last six month. जितने भी हमारे C S C V L E भाई हैं जिन्होंने C S C की I D पहले से ली हुई है और उन्होंने छः महीने से कोई भी अपने जनसेवा C S C के पोर्टल से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया हुआ है और डी जी पी में छः महीने के अंदर कोई ट्रांजैक्शन नहीं किया हुआ है, तो उनकी I D permanently बंद कर दी जाएगी। तो ये दोस्तों, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, आप इस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको C S C I D मिल चुकी है, आपके पास C S C I D है और आप पहले से लिए हुए हैं तो आप इस पे काम करना शुरू कर दीजिए, नहीं तो आपकी I D permanently बंद कर दी जाएगी। ये कल का न्यूज़ है दोस्तों, आप देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है, उन C S C के लिए अंतिम अवसर जिन्होंने पिछले छः महीने के दौरान डिजिटल सेवा पोर्टल और डी जी पी में कोई लेन देन नहीं किया है। अंतिम अवसर का मतलब दोस्तों ये लास्ट चांस है आपका C S C का पोर्टल बचाने के लिए, तो आप इस बात पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। ये उनके लिए है जिनको C S C I D मिल चुकी है और वो कोई काम नहीं कर रहे हैं। चलते हैं अगले और चलते हैं आगे और देखते हैं एक और न्यूज है। इस पर त्यागी सर ने साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे कि C S C उन लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर रही है जो C S C के का नाम लेकर धोखाधड़ी और अवैध तरीके से पैसे का लेन देन कर रहे हैं। तो जैसे दोस्तों आप सभी जानते हैं कि C S C का रजिस्ट्रेशन क्लोज होने वाला है तो ऐसे में बहुत से ऐसे लोग हैं जो C S C का नाम लेके कि मैं C S C का एजेंट हूँ या C S C का मैं एरिया मैनेजर हूँ, वो नाम लेके आपके पास मैसेज करेंगे, आपके पास कॉल करेंगे और आपसे कहेंगे कि मुझे इतना पैसा दीजिए, मैं आपको C S C provide कर दूंगा। तो दोस्तों, आप ऐसे लोगों को कभी पैसा मत दीजिएगा, कभी ऐसे लोगों के झांसे में मत आइएगा। तो मेरा ये यही मकसद था कि आप ऐसे लोगों को कभी पैसा मत दीजिएगा। और यहाँ पे साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि C S C उन लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर रही है जो धोखाधड़ी से पैसे कमाना चाहते हैं। जैसे आपके पास कोई कॉल किया और आपने उनको पैसा दे दिया तो उनके खिलाफ। और यहाँ आप देख सकते हैं, और यहाँ पे C S C S S P भी, यहाँ दो लोगों के खिलाफ एफ I R भी दर्ज हुआ है। एक आपके हैं अर्णव ठाकुर एंड इशिका चौहान। आप यहाँ देख सकते हैं इन दो लोगों के खिलाफ एफ I R भी दर्ज हुआ है। ये C S C के नाम से जो हमारे नए V L E बनना चाहते हैं, जो नया I D लेना चाहते हैं, उनके साथ धोखाधड़ी करके उनसे पैसे का मांग करके C S C का लालच देके उनसे पैसे का मांग कर रहे थे। तो ये C S C को जब पता चला तो उनके खिलाफ एफ I R दर्ज कर दिया गया है।